रात का सारा क्लीनिंग काम ख़त्म हो गया है। ये गर्म पानी और ऐसे रखा है। तो अभी मैं थोड़ा फ्रिज, वो जो है REFRIGERATOR, वो क्लीन करने जा रही हूँ। तो ये सिर्फ प्लेन वाटर लिया है, ठंडा पानी। इसमें ये विम जो है ना लिक्विड, ये डाल दिया है और ये जो स्क्रब पैड है ना, इसमें क्लीन करूँगी। ये जो फ्रिज में कुछ दाग ऐसे रह जाता है ना, तो अच्छा आसानी से निकल नहीं रहा था। तो मैंने अच्छे से इसको फर्स्ट टाइम पहले एक वन टाइम वॉश कर दिया, रब कर दिया, फिर सेकेंड टाइम फिर वो थोड़ा गीला हो गया था ना, तो सेकेंड टाइम रब कर देने से इजीली क्लीन हो गया। और ये मेरा फ्रिज सेवन एट ईयर्स ही हुआ है और जैसे न्यू जैसा ही लग रहा है और बहुत <laughs> क्लीन दिख रहा है पूरा। अभी एक बार क्लीन हो जाने से बहुत दिनों तक चल जाता है, तो एक बार तो अच्छे से क्लीन करना पड़ता है। आपने देखा ना, सिंपल से विम लिक्विड से आ, कुछ भी एक्स्ट्रा खर्च कुछ नहीं, आराम से क्लीन हो गया। और मैंने कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म जो शेल्फ्स है ना, ग्लास शेल्फ्स, उसमें कुछ एक्स्ट्रा डाला भी नहीं है, बिल्कुल प्लेन ही है। आ, तो ये ऐसा ही है। आप ऐसे भी ट्रिक यूज़ करके देख सकते हैं, बिल्कुल सिंपल सा ही है।
स्कॉच ब्राइट का ये जो पैड जैसा है ना, क्लीनिंग पैड, ये बहुत काम कर रहा है। और एक बार ये गीले कपड़े से क्लीन हो जाए, फिर ड्राई क्लॉथ से अच्छे से इसको पोंछना होता है, तो ये आराम से सामान रख सकते हैं इमीडिएटली।
वो जो ये शेल्फ्स का मैट लेके आई हूँ ना मैं, वो मैं स्प्रेड करूँगी, फिर उसमें सामान रखूँगी। ये हैंडल का, ये जो ग्रिप रहने के लिए हैंडल का कवर है, ये तो ऊपर रहेगा। और ये ऊपर स्प्रेड करने के लिए। बड़ा हो गया है। विड्थ में थोड़ा बड़ा बड़ा था तो मैंने अपने फ्रिज के विड्थ के हिसाब से कट कर दिया है वन साइड से।
सारा सामान मैंने फिर से अरेंज करके रख दिया है, वेजिटेबल्स और बाकी जो ग्रोसरी है, चना दाल भी मैं रखती हूँ क्योंकि इसमें कीड़ा नहीं लगता और वो तो अनपॉलिश्ड ही लेके आती हूँ, फिर भी फ्रिज में रखने से ज़्यादा देर चलता है। और मैं मेरे मम्मी तो बहुत सारे ड्राई जैसे ग्रोसरी आइटम, हींग, दाल और सेवैयाँ, सूजी, वो सब ड्राई फ्रूट्स तो रखती हैं, वो सारा कुछ रखा करती हैं। तो मैंने भी वो देख के सीखा है। और मेरा तो छोटा फ्रिज है, मेरे मम्मी के घर में जो है वो डबल डोर वाला है, पर मेरा ये सिंगल डोर है पर बहुत ही स्पेशियस है, इसीलिए मैं चाह के भी इसको चेंज नहीं करती या एक्सचेंज नहीं करवाती। बहुत ही सामान, बहुत सारा सामान रह जाता है इसमें। और सारा सामान रखने के बाद कैसे सुंदर दिख रहा है। और ये मैंने एक एक शेल्फ पे एक जैसे शीट डाल दिया है, वो भी बहुत सुंदर दिख रहा है और गोभी वेजिटेबल सारा फ्रेश रह रहा है। मेरा ये फ्रिज बहुत ही लकी है, बहुत अच्छा है, इसीलिए मैं इसको चेंज करने का सोच ही नहीं रही हूँ। डबल डोर में मम्मी भी बोलती है कि सिंगल डोर में ही अच्छा खासा सामान रह जाता है बेटा, अभी कुछ ज़रूरत नहीं है तो मत ले। <laughs> तो मैं नहीं ले रही हूँ, पर देखते हैं बाद में, अभी तो नहीं ले रही हूँ। और सारा सामान रखने के बाद कितना सुंदर दिख रहा है। और लास्ट में मेरा जो मैग्नेटिक वीक डे का लिस्ट है, वो बोर्ड है, वो मैंने स्टिक करवा दिया है। वो भी बहुत यूज़फुल है। कभी अगर खाना बनाओ तो क्या बनाना है मैं रात को ही कभी-कभार लिख देती हूँ। पहले ज़्यादा यूज़ करती थी, आजकल नहीं यूज़ कर रही हूँ। कुछ मेडिसिन देना हो तो ये सब भी मैं लिख रही हूँ। मार्कर भी है और ये हमारा जो इंडियन फ्लैग है और वो जो बीच में है ना सोवेनिर, वो लंदन से हस्बैंड लेके आए थे।